हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टूप्रेम भाटिया यहाँ पर आप कुछ ट्यूब्स देख रहे हैं जिसमें हम सेंपल संग्र करते हैं बलड कलेट करते हैं तो इन ट्यूब के कलर कोड से आप पैचान सकते हैं कि यह कौन सी ट्यूब है इस फरकार की ट्यूब को हम EDTA ट्यू जिसकी फुल्फोम होती है एतिलीन, डाइमीन, टेटराएसिटिक एसिड तो अगर इसके नाम को देखें तो यह किसी एक केमिकल का नाम लग रहा है तो हम इसके नाम से इसकी राशनिक सर्चनक को लिख सकते हैं कि इसमें एतिलीन है, डाइमीन है यानि कि एमीन के दो जुड़ेवे हैं और एसिटिक एसिड के चार अनु इसमें जुड़ेवे हैं और इसके साथ कुछ और साल्ट एड हो सकते हैं जैसे सोडियम, पोटेसियम, लिथियम तो हम इसके अनुसार इसको और नाम दे सकते हैं जैसे डाइपोटेसियम साल्ट, EDTA या डाइल लिथियम डाई, सोडियम तो इस परकार से इसको भी नाम देख सकते हैं तो यहां हमारे medically important जो chemical है वो है potassium वाला EDTA तो देखने में यह एक छोटी सी ट्यूब है जिसमें हमें कहीं सारी जानकारी मिल सकती है और इसके उपर कहीं सारी जो information लिखी रहती है तो कहीं बार आप इनको जल्द बाजी में नहीं पढ़ पाते हैं तो इस वीडियो में हम यहीं discuss करेंगे कि यह tube क्या है कहां काम आती है इसके क्या प्रकार है और इसके उपर जो कुछ लिखावा होता है उसका क्या आर्थ है तो सारी जानकारी केवल EDT के बारे में इस वीडियो में आपको मिलने वाली है तो वीडियो के अंत तक बने रहेगा क्योंकि यह एक common सी simple सी tube है जो हर hospital में हर lab में सबसे पहले उपयोग में ली जाने वाली tube होती है तो वीडियो के अंत तक बने रहेगा और अगर आपको पसंद आए तो अपने friend के साथ share भी कीजिएगा तो वीडियो का अमारा पहला सवाल था कि इसको EDTA क्यों कहते हैं तो इसका answer हमें मिल गया दूसरा अगर हम देखें तो इसका color code है तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें आपको कौन सा color दिख़ई दे रहा है मुक्य रूप से EDTA को हम तीन color में देख सकते हैं जिसको नाम दिया गया है एक तो है lavender top बोलते हैं जिसको और दूसरा है purple color और तीसरा है blue color तो यह सभी color आप इस tube में देख सकते हैं color में कुछ variation मिल सकता है जो भी इसके top की manufacturing होती है उसकी अनुशार color code मिल सकते हैं तो generally आपको इन color code में ही EDTA while मिलेगी और कोई दूसरा अन्य color नहीं है जिसमें आपको EDTA tube मिलती हो तो कहीं बार यह question पूचा जाता है कि EDTA कौन से color code में आपको दिखाई देगी तो उसमें आपके option हो सकते हैं lavender top, purple, blue इस type के option हो सकते हैं तो केवल इनी color में आपको EDTA tube दिखाई देगी तो सबसे उपर आप इसका धकन देख रहे हैं तो हमने जो इस color के बारे में बात की यह एक symbol है ताकि आपको पचान नहीं आसानी से मान लीजिए आपके पास 4 tube है जिसमें ESR के लिए आपको 1 ml sample collect करना है CBC के लिए 2 ml sample collect करना है लिपिट के लिए 3 ml और PT के लिए 4 ml आपको sample collect करना है तो यदि आपके पास color code नहीं होगा हो सकता है कि ESR के लिए आपने 3 ml sample ले ले और लिपिट profile के लिए केवल आप 1 ml ही blood लें तो इस तरह की problem नहीं हो तो इसको समझने के लिए एक universal code दिया गया है कि आप जहां कहीं भी जाएंगे तो वहाँ पर आपको इसी color code में आपको white दिखाई देगी तूसरी बात कि इसका जो ट्यूब का material वो plastic हो सकता है अची quality का plastic हो सकता है या glass में भी आपको मिल सकती है जो अची quality की tubes होती है उसमें आपको glass की tube मिल जाएगी और उपर का जो cover होगा वो आपको plastic डखन के रूप में दिखाई देगा उसके बाद देखते हैं कि इसमें आपको उस company का नाम लिखा होगा और वो सकता है कि इसमें आपको उसका address भी दिखाई देगा उसके बाद इस tube का आपको प्रकाड दिखाई देगा कि यह tube vacuum tube है या non vacuum tube है जो vacuum container हम यूज में लेते हैं उसके लिए vacuum tube होना हाउसिक है उसके बिना आप सेंपल संग्र नहीं कर सकते इसके साथ ही यह ट्यूब किस कैपिसिटी की है वो भी आपको मेंसिन किया हुआ मिल जाएगा जैसे यहां पर आप देख रहे हैं यह एक 3 ml की ट्यूब है और यह वेक्यू टेनर है अर्थात इसमें 3 ml का ब्लड वेक्य करना है ना अधिक करना है क्योंकि यदि सेंपल कम होगा तो इसमें EDTA का रेशियो ब्लड के साथ मिक्स होगा तो वह गड़ बड़ा जाएगा इसके विपरित यदि आपने 3 ml के विपरित आपने 4 ml सेंपल संग्र कर लिया है तो हो सकता है कि आपका जो सेंपल है वो खराब ह क्योंकि इसमें 3 ml के लिए परियाफ्त अंटिकोगलेंट है उसके बाद वो सकता है कि आपका सेंपल क्लोट हो और कुछ चोटे क्लोट आपको मिल जाए जिसकी वज़े से वो सकता है कि आपके मसीन में प्रोब्लम हो मसीन कराब हो सकती है तो इस बात का विशिस कर ध्यान र करते हैं तो 3 ml आपको कहां तक प्राप्त होगा तो यह सिंबल आपको बताता है कि 3 ml सेंपल आपको यहां तक मिल जाएगा तो अगर आप ढकन खोल के सिरिंज की साहिता से सेंपल लेते हैं तो इस चिनद तक आपको सेंपल लेना है भले ही आपने सेंपल अधिक ले लिया है तो उसको discard करना है या किसी और tube में ले सकते हैं लेकिन इस tube में आपको 3 ml, 2 ml, 1 ml जो भी mention किया गया है उसी के अनुसार आपको sample संगर करना है इसके साथ आप देखते हैं कि EDT का कौन सा प्रकार है वो भी इसमें mention किया होता है कि इसमें कौन सा salt है या कौन सा आईन है जैसे इसमें sodium आईन है, potassium आईन है या lithium आईन है तो इसमें EDT में आप देख रहे हैं इसमें K3 EDT है लिखा हुआ है अर्थात इसमें potassium आईन है और potassium ion वाला EDT है और potassium ion कितने हैं तीन है तो अगर किसी में k2 EDT है और तिसमें potassium के 2 ion है और अगर k3 लिखा है इसका आर्थ है कि इसमें potassium के 3 ion है इसी के साथ इस tube में label पर आपको कुछ जगा दे रखी होती है जिसमें पेसेंट्स का नाम, पेसेंट्स आईडी, डेट, आदी यह कुछ लिखना होता है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर जिगह दी गई है, तो यहाँ पर आप सेंपल संग्रक करने से पहले या सेंपल संग्रक करने के बाद पेसेंट्स का नाम, आईडी और डेट, ध्यानपूर lab number लिख सकते हैं, mention कर सकते हैं, इसके बाद आप देखते हैं, इसमें lot number और expiry date भी लिखी रहती है, और expiry date के बाद इस tube को उपयोग में नहीं लेना है, क्योंकि इसमें EDTA एक chemical है, जो एक निश्चित समय के बाद expiry हो जाता है, इससे पहले आपको इसको उपयोग में लेना ह तो यदि आप expired tube का उपयोग लेते हैं, तो हो सकता है कि आपका sample जल्दी clot हो जाए, और आप जो unclotted blood चाहते हैं EDTA के मादम से वो आपको नहीं मिल पाएगा इसके अतिरिक्त आपको कुछ दो-तीन symbol दिखाई दे सकते हैं, जिसमें आप एक देख सकते हैं, दो जिसपे एक cross किया गया है, तो इसका आर्थ होता है कि आपको इस tube को दुबारा उपयोग में नहीं लेना है, अर्था यह single use है, उसके बाद यह एक कौने में आप देख र दिखावा symbol मिल जाएगा, यह symbol दिर्दारित करता है कि European Union द्वारा दिर्दारित rule और regulation जैसे safety, healthy और environmental friendly को यह follow करता है, तो यह declaration अगर यह कोई manufacturer करता है, तो यह उस symbol के रूप में आपको उस product पर दिखाई देता है, तो यह CE उस symbol को show करता है, इसके आलबा कुछ tube में आपको यह दिखाई दे सकता है कि वह tube sterilized है या नहीं है, तो यह पी आपको tube पर mention कियावा मिल जाएगा, जैसे इसमें आप देख रहे हैं, sterilized A लिखा हुआ है, यह तो हो गई tube की बात, तो कुछ और जानकारी जो आपको प्राप्त करनी है, उसके बारे में बात कर लेते हैं, इस tube EDTA का परियोग करते हैं, और K3 EDTA में आप देखते हैं कि जो EDTA होते हैं, आपको कुछ drops के रूप में दिखाई देता है, तो वह K3 वाइल में आपको दिखाई देगा, K3 EDTA वाइल में आपको liquid और K2 EDTA वाइल में आपको solid EDTA देखने को मिलता है, और EDTA की मातरा कितनी होगी, 1.5 mg per ml होता है, अर्थात आपको अगर 2 ml blood के लिए EDTA इसमें ट्यूब में एड करना है, तो इसके लिए आपको 3 mg EDTA इसमें एड करना होगा, और यह 2 ml blood को clot होने से रोकने के लिए परियापत EDTA की मातरा है, तो यह EDTA किस परकार से clotting को रोकता है, उसके बारें बात करते हैं तो आप जानते हैं कि 13 clotting factor होते हैं, जिसकी मदद से कोई भी blood clot होता है, तो अगर इन clotting factor में से किसी एक factor को भी अगर हम पूरी mechanism से remove कर देते हैं, तो आप देखते हैं कि blood clot नहीं होता है, तो EDTA क्या काम करता है कि blood में जो calcium होता है, जो कि एक important clotting factor है, अगर हम इसको remove कर देत हैं, तो blood clot नहीं होता है, तो EDTA यहीं काम करता है, तो जब भी आप sample संग्रा करते हैं, तो tube में जो EDTA है, उसको blood के साथ अची तरीके से mix करना है, तो mix करने के लिए आपको tube को 8 बार invert करना है, अर्थात उपर से नीचित की और ले जाना है, ना कि इसको shake करना है, shake करने से RBC ही तूट सकती है, और cell सतिग्रस्त हो सकती है, जो कि result में variation लाता है, और हो सकता है कि आपका पुरा blood ही hemolize हो, जो कि blood test के लिए उप्योग में नहीं लिया जा सकता है, तो sample संग्रा के बाद जितना जल्दी हो सके, उस tube से test लगा देना चाहिए, इसके बावजूद यदि आ के पास समय कम है और कुछ और भी आपके sample है कि इसको आप जल्द से जल्द नहीं लगा सकते हैं, तो इसके लिए आप इसको 12 घंटे के लिए refrigerate कर सकते हैं, उस दोरान आपको इसके result में कोई भी variation देखने को नहीं मल सकता है, maximum आप 12 घंटे के लिए उसमें refrigerator में सेव कर सकते हैं, उसके बाद आप देखते हैं कि इस blood की quality दीरे-दीरे कम होने लगती है, sample को संग्रा करने के बाद आप देखते हैं कि इसको अगर हम tube में खड़ा रख दिया जाए या फिर इसको हम centrifuge करते हैं, तो आपको जो cells है वो नीचे sediment के रूप में प्राप्त होती है, और उपर Supreme Student Act होता है, तो उसमें आपको जो plasma दिखाई देता है, उसको हम EDTA plasma करते हैं, अगर यह हम citrate blood में लेते हैं तो इसको citrate plasma करते हैं, हिपरão में लेते हैं, तो हिपरिन plasma करते हैं, तो इसको हम EDTA plasma करते हैं, नॉट EDTA serum, EDTA serum कभी भी नहीं होता है, इसके अलावा एक और बड़ा टॉपिक रह गया, कौन-कौन से टेस्ट है, जिसका सेंपल हमें EDTA ट्यूब में लेना चाहिए, तो जो मुख्या ब्लड टेस्ट है, वो है CBC, सबसे कॉमन और मुख्या टेस्ट है CBC, इसके लिए हम EDTA ट्यूब का उप्योग करते हैं, इसके अलावा यदि आप इसार करना च स्लाइड के लिए यह बेस्ट एंटिकोग्लेंट है, यह सेल की मॉर्फोलोजी को प्रिजर्व करता है, तो कोई भी स्लाइड बनाने के लिए, चाहिए वो PBF की स्लाइड हो, या मलेरिया की स्लाइड हो, उसके लिए EDTA ब्लड बेस्ट रहता है, और जैसे स्लाइड काउंट है, उसके लिए यह बेस्ट है, इसके अलावा HbA1c टेस्ट के लिए EDTA उप्योग में लेते हैं, इसी परकासे CD3 और CD4 काउंट के लिए भी हम EDTA उप्योग में लेते हैं, ब्लड ग्रूप है, अमोनिया, G6PD, HbE, HbS, PCR, प्लेट्स काउंट, हीमिटोक्रेट, PCV, DNA, एप्सुलेट इस्नोफिल काउंट्स, प्लेट्स काउंट, PCV या हीमिटोक्रेट, DNA टेस्ट, कुम्स टेस्ट, हीमोग्राम, क्रोसमेच, HIV वाइरल लोड्स, प्रोपोनिन आई, रेर सेल्स फॉलेट, तो ये काउटी सारे टेस्ट है, जिसका सेंपल आपको EDTA में लेना होता है, तो जैसा कि हमने पहले बात की थी, अगर EDTA, यदि 2 ml की EDTA के लिए, यदि आप केवल 1 ml सेंपल संगर करते हैं, तो इसमें क्या प्रभाव पड़ेगा, तो K2 EDTA, हाई सांधरता पर राल रख्त को सीखाओं के MCV को थोड़ा बढ़ा देते हैं, जबकि K3 EDTA का उच्छ सांधरता में लाल रख्त को सीखाओं के MCV पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, अनुमाना तब 1% यह MCV को कम कर देता है, और K2 EDTA की अधिक सांधरता रख्त की PCV 2 से 3% तक गड़ जाती है, जबकि K3 EDTA के साथ यह अधिक इसपरस्ट होती है, अर्थात K2 EDTA के मुकाबले K3 EDTA बेस्ट रहता है, तो आपने देखा कि EDTA की बात करते करते ही यह वीडियो कितना लंबा हो गया है, तो इसके लिए मैं समाच चाहता हूँ, लेकिन यह आपको जानकारी प्रदान करने के लिए था, I hope आपको जानकारी प्रसंद आई होगी, तो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर लीजेगा, चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा, और अपने फ्रेंड के साथ सेर कीजेगा ताकि उन्हें भी यह जानकारी प्राप्त हो सके, तो चलिए म कर दी नचे, तो चैनल को बार है, तो चैनल को सिरक के सेर कारी झाफ्तौर कि जरूर के लीजेगा, चैनल को जरूर उन्हेंस